बागेश्वर जिले के कौसानी में वार्षिक कला और सांस्कृतिक उत्सव बुरांस महत्चव का विगत 17 अप्रेल को 5 दिवसे आगाज हुआ हर साल होने वाले महत्चव में प्रदर्शनी, ग्रामीन हार्ट, कारिश्वाला, सेमिनार और रंगारंग सांस्कृतिक कारिक्रम किये जाते हैं महत्चव का शुबारंब, सुप्रसिद फोटोग्रापपर पदमश्री अनूप शाह द्वारा दीत प्रज्वलित कर किया गया वहीं आयुजिक मंडल के थ्रीश कपूर वा उपस्थित लोगों द्वारा पदमश्री अनूप शाह को शौल अढ़ा कर सुम्मानित किया गया थ्रीश कपूर ने बताया कि ये लगातार पांचवे वर्ष बुरास महत्सव हो रहा है जो पांच दिन तक चलेगा इस अफसर पर अनूप शाह द्वारा मश्रूम उत्पादन की तक्नीकी जानकारी भी दी गई वहीं अनूप शाह द्वारा फोटो प्रदर्शनी का अवलोकन किया गया वह उपस्तित अतितियों को फोटोग्राफिके टेप्स भी दिये आपने कंडाली उत्सरव के बारे में सुना होगा यह बारा साल में एक दफे होता है चौदास वेली में तो वहां पी ट्रडिशनल ड्रेस में एक लेडी है और यह जो आप देख रहें इसका जो हार है मेरे क्यावचे चार-पांच किलो का शायदी होता होगा और यह पुराणी ड्रेस हैं एक पेडी से दूसरे पेडी को करनवर्ट हो रहें इस फोटो में खाचिया थे देखिया चाय में लेडी है और थोड़ा हाइलाइट कर रहा तो फोटो की डिटेल है इसमें प्रैस वगरे यूज नहीं किया है कभी हमें बड़ी इंट्रेस्टिंग लाइट मिल यह कुमावनी लेडी है ब्राइड गुरूम यह खास कर यहां कुमावनी नत वगरह है और यह गुलो बंद और यह सब जो आप डैसिज देख रहें एक जो ब्राइड होती है तो उसको यह दी जाती है और दूसरा यहां से लैंस्केप यहां के मसूर है यह केसिया का प्लावर है मैंने देफ्ट अफिल्ड कंट्रूल करके दोनों फोकस में है और यह सीतला के देख जगे है तो वहां से यह खीचा गया है यह ओसानी का दर्शे एक फोटोग्रफी वर्शोब में हम यहीं आये तो ऊपर टॉप से पूरा नीचे की वैली है और खासकर विंटर में जब कोहरा हो जाता तो इस तहंके सीन्स दिखते हैं के दारनाथ पीक आप देख सकते हैं उसके ज़स्ट बैक में है यह नैनिताल का सीन है अल्ली मॉर्णिंग है अगेंस लाइट मेंने की चाहे तो यह इसमें खास बात यह है कि यह नजदी का भी फोकस है और दूर का भी फोकस है तो इसमें जितना एपर्चर आप छोटा करेंगे तो देख देख प्रफिंड आपको जादे मिलती है यह नैनिताल का है स्नोफॉल का है और स्नोफॉल में हम लोग पहले प्लान करते हैं अधेर ह अधेर ही में वहां चली जाते हैं थोड़ी धूपाईगी यह चोटी ट्विक्स में जो बरफ यह गिर जाती है तो यह पूरा नेगदाल लेक है यह सहर का है और जो हैस्पीक है चीना पीक आप उसका रिफ्लेक्शन भी इसमें देख सकते हैं यह ट्रेकिंग के दोरान हमने यह गंगोत्री रीजन का यह फोटोग्राफ है नंदनमन का यह हम लोगों का कैम्प है और सिवलिंग पीक आप देख सकते हैं यह कालंदी खाल पास हम लोगों यह था उसके रस्ते का है इसमें हम लोगों की दो कैस्वल्टीज भी वी तो और दूरदार्सन ने इस पे पू करते हैं विंटर में जानवरों के लिए वहां से पंचुली का विहंगम द्रश दिखता है यह अल्ली मॉर्णिंग का स्वट है और लेट इवनिंग में आप देखिए गोल्डन माउंटेंस हो जाते हैं और आप देखनें जहां पे शन्राइज नहीं है नेचरल कलर स्नू का गया है और इस तरह के खासका जितना ठंड होगी विंटर में तो कलर बड़ा गोल्डन आपको मिलता है और अगर सन्राइज है तो काट लाइट पड़ती है और संसेट की समय पूरे नॉंटेज में पड़ती है हमारे पास सबसे खास जी आज जो है यहां के एंजियों के द्वारा बनाएगी वह पाद यहां के असेज के द्वारा बनाएगी वह पाद यहां के लोगों द्वारा बनाएगी वह पाद एक मैं आपको सबसे पहले की दिखाना चाहूंगा जिस फाइबर की बात करना चाहत तो यह एक ऐसा फाइबर है इसको बिच्छु घास कहते हैं हम लोग हमाले नेटल और उस फाइबर से ये लोग इतने सुन्दर स्वार बनाते हैं इन्होंने उसी बिच्छु घास से इस तरह के जाकेट्स तनाने शुरूर किये हैं हमारे पास भिक्या सेम की एक संसर है जो और अब्दो चकष्छा में बनाती है कि निया थे इनका इन जो जो पी निया है इसमें रहा ज Wish इंकोади और उत्रा आ ँढद ग्रिक लेगàiण की राभी किद्द्दे हैं इनको अच्छा भी आपन को बड़ा अच्छा तो वह की में धायने से और यहां की घिक्र घुड़ाइट क इस महत्सव में शामिल होने के लिए देश विदेश से अनेक परटक कौसानी आए हुए हैं मैं पुना से आई हूँ, मैं दस साल पहले नईनिताल आई थी लेकिन पहली बार मैं कौसानी आई हूँ और मैं कौसानी से मुझे इतना प्यार हो गया है दो दिन बहुत कम लग रहे हैं और यहां का जो रिजॉर्ट है वो इतना फैमिलियर है तो छोडने का दिल नहीं कर रहा है लेकिन समय की पावंदी की वज़े से हमें निकलना पड़ रहा है और कौसानी अतीशे सुन्दरे हम मराठी में कहते है और प्रतीम है और मैं इस जगह को देवता मानती हूँ ऐसा मन में फील हो रहा है और यह हिमाले की शिकरे हमें इतना सुन्दर अनुभव देती है कि यहां से हिलने का मन नहीं कर रहा है काुसानी का जाते हुँ और यहां पहले बार रही हूं काुसानी मिजह बहुत इपन एक दम दिल को छूग गई ऐसे लगता है कि हाँ वापस आते रहें कौसानी के बारे में क्या बात करें ये पल्बतों के दाएरे ये शाम का धुआ ऐसे में क्यों ना छेड़ दे दिलों के दास्ता मैं पहली बारे यहां आया हूँ लेकिन इसका इधर का नेचर और यह मुझे बहुत अच्छा लगा कौसारी को महात्मा जी ने महात्मा गांधी जी ने स्विज़रलंड करके बुलाया है वैसा ही यह है यहां आने के बाद जो संदर्य देखा है सुरुष्टी का और दो तीन मौसम में जो जो फरक देखा है कल से बारिश में उसका रूप और आज का तो बहुत संदर है और सच में साल में एक बार कौसानी में आना जीए यहां के लोग भी बहुत प्यारे हैं प्योसानी में आकर इतना अच्छा लगा कि यहां से जाने का मनी नहीं कर रहा है बहुत अच्छा लगा और यह सब वैलीज दिख रहा है और हर एक टाइम में अलग-अलग रूप दिखाई देता है बुरांस महतसव की दूसरे दिन अनासकती आश्रम से सरला बहन संगरहाले तक हैरिटेज वॉक किया गया शाम को महतसव की आयोजग वह फोटोग्राफर थ्रीश कपूर द्वारा उपस्थित लोगों को फोटोग्राफी स्लाइड शो के माध्यम से हिमाले दर्शन कराया गया कि अहुंआ है इसके अलावा लक्ष्मी आश्रम में मस्तो गौरव श्रिवास्तर ने अहिंसा और हम विशय पर कारिशाला ली हो दो पष कर एवाऊ संतानी अ विशया कर सकति में मस्तो घॉक्ष्मी में यूर अश्रिवных अनलावा लेकारोश कि मस्तो आवाए लेये में मिपालेय ग्राश बश्रकल क्यात। महत्सव के आयोचक थ्रीश कपूर ने इस अवसर पर कौसानी के पर्यटन व पर्यावरणिय विचेशताओं को प्रमुखता से उजागर किया कौसानी जिसको भारत का स्विजर लैंड कहते हैं एक छोटा सा गाओं है जो उत्राखंड के अल्मोडा और बागिश्व जिले के बॉर्डर पे स्तिय थे अंग्रेजों के टाइम पर कौसानी एक टी स्टेट थी और इसे कौसानी स्टेट के नाम से जाना जाता था और यहां पर जब अंग्रेज लोग गए तो तब उन्होंने चाय का उत्पादन बंसा कर दिया था कौसानी से बहुत सुंदर हिमाले देखने को मिलता है लेकिन कौसानी प्रकाष में तब आया जब महत्मा गांधी 1929 में कौसानी में आये और दो दिन के लिए आये थे यहां पर वो बागिश्वर में जो उत्राखन के फीड़ फाइटर्स थे उनको समानित करने के लिए आय जो है वहां रुके थे और वो यहां पर दो दिन की बजाए 14 दिन रुक गया उन्होंने अपनी अनाशक्ति योग जो किताब थी उसका हर दिन एक ट्रांस लोग को ट्रांसर करते गीता की ट्रांसर करते थे उसके प्रस्तावना उनने यहीं पर लिखी और छौदा दिन के ब कौसानी में एक और बहुत मश्यूर हस्ति हमारे हैं पैदा हुए सुमितन अधन पंत सुकुमार कभी जिन को कहते हैं जिनने बुरांश के ओपर प्रकृति के ओपर बहुत सुंदा रजनाई की हैं उनका भी जर्म यहीं हुआ और उनका गाउं भी ही पर दोबा के पास है पच्चिस जाच चौसर फिर उची चोटी है वो एक ही स्तान से आपको देखने को मिलता है कौसानी अपने आप में एक अध्भुत चारों अध्भुत जंगल लिया है इस तरह कला और सांस्कृतिक कारिक्रमों के साथ बुरांस महत्सव का समापन हुआ पुलन चेके भूरांस महत्सव का समापन हुआ